स्टूडेंट्स, सो आज हम कर रहे हैं integration के जो चैप्टर वाइज क्वेश्चंस, जिसमें ये lecture 2 है। जो इसमें सारे क्वेश्चंस आपका नॉलेज बेस एंड इम्पॉर्टेंट भी है। आप थोड़ा सा प्रैक्टिस भी कर लिए इम्पॉर्टेंट के साथ, तो आपको integration करने में और समझने में इजी होगा। और I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हो तो इस चैनल में। तो पहले मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन बता रही हूँ कि integration d x by one minus cos x, इस टाइप के क्वेश्चंस को आप कैसे करोगे। हम टाइप वाइज बताएंगे और इम्पॉर्टेंट भी बताएंगे। So integration d x by one minus cos x, यहाँ पर अगर आपको ट्रिगोनोमेट्रिक formula याद है तो पुट करके कीजिए, अगर नहीं है तो, तो आप क्या कर, कैसे कर सकते हो। जैसे कि इस वाले पार्ट का फर्स्ट जो क्वेश्चन दिख रहा है, इसका ट्रिगोनोमेट्रिक formula आता है वन माइनस कॉस एक्स, मतलब two cos square x by two होता है, sorry two sine square x by two होता है। तो इसका मतलब हम लिख सकते हैं ना d x whole divided by two sine square x by two, ठीक है। अभी इसमें आप हाफ कॉमन ले लीजिए और sine square x by two ऊपर जाके cosec square x by two आता है, जो आपका डायरेक्ट formula बन जाता है। Cosec square x by two का integration क्या होता है, formula मैंने बताया था, ये formula याद रखना बहुत ही ईजी है। इस, इस वाले पार्ट के लिए आपका वीडियो है, उसका लिंक तो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल ही जाएगा। तो cosec square x by two का integration आता है कॉट एक्स बाई टू, और एक्स बाई टू के लिए वन बाई टू आता है, क्योंकि सी से स्टार्ट हमें मिला, सो माइनस आना चाहिए, प्लस सी, सी जहाँ पर इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट है, तो आपका minus cot x by two plus c मिलता है आंसर, ठीक है ना। ये मैं इस तरीके से किया। अभी ये जो क्वेश्चन नंबर 2 आपको दिख रहा है, सेम तरीके सेम क्वेश्चंस, यहाँ पर minus one minus sine x है, यहाँ पर formula नहीं है, तो आप कैसे करते। तो इस वाले पार्ट को भी हम, ये जो क्वेश्चन नंबर 2 को हम जिस तरीके से कर रहे हैं उसी तरीके से भी आप कर सकते हो। तो इसमें हमें formula पता नहीं है, तो हम कर, क्या करते हैं, इसको वन माइनस साइन एक्स दिया हुआ है, तो हम ट्राई करते हैं one minus sine square x लाना। तो उसके लिए वन प्लस साइन एक्स आपको न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इसी हिसाब से आपको मिल जाएगा, ऊपर तो वन प्लस साइन एक्स मिलता है और नीचे आ जाता है one minus sine square x, right.
जिसका मतलब one minus one minus sine square x मतलब आपका आता है क्या, कॉस स्क्वायर एक्स। अभी देखिए, अभी ये मिलने के बाद आपको लगेगा कि तो सब्सटीट्यूट नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, तो हमारा फ़ायदा क्या हुआ? फ़ायदा ये हुआ कि आप जब डिस्ट्रीब्यूट करते हो ना, one by cos square x करते हो plus sine x by cos square x करते हो, तो यहाँ पर ही आपको फ़ायदा मिलेगा। जैसे कि one by cos square x मतलब आपका सेक स्क्वायर एक्स बनता है, ठीक है ना, और ये sine by cos square x है मतलब साइन बाई एक कॉस है जिसका मतलब tan, and one by cos है जिसका मतलब सेक एक्स है। तो आप देखिए यहाँ पर इंडिविजुअली दो दो टर्म आपको मिल गए ना, इंडिविजुअली दो टर्म का ही integration पॉसिबल है। जैसे कि सेक स्क्वायर एक्स का integration आता है tan x and sec x, tan x sec x का integration आता है सेक एक्स प्लस सी, आपका ये आंसर बनता है। तो आप ये क्वेश्चन वाले फर्स्ट क्वेश्चन को भी वन प्लस कॉस एक्स ऊपर नीचे न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर पे मल्टीप्लाई करके भी आप इस तरीके से कर सकते हो। ट्राई करना। Now come to the next questions. यहाँ पर दो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, सेम टाइप का क्वेश्चंस है, और यहाँ पर ये जो आपको सेकंड क्वेश्चन दिख रहा है ये सीबीएसई बोर्ड में बहुत बार पूछा गया है, तो आपका ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ऐसे भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एक ही तरीके की सोल्यूशंस है, दोनों सेम तरीके की का सोल्यूशन है, ये ज़्यादा इजी है इससे। तो ये मैं इस वाले पार्ट को पहले बताती हूँ। तो फिर यहाँ पर one minus sine x by one plus sine x है। अगर आपको सिर्फ d x by one plus sine x दिया हुआ होता तो इस पहले वाले क्वेश्चन की तरह आप सॉल्व कर देते, बट यहाँ पर नीचे वन प्लस साइन एक्स है, तो यहाँ पर इस तरीके की क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ फिर यहाँ पर भी फिर सेम तरीके से नीचे one minus sine square x that means cos square x लाना है। तो इसके लिए यहाँ पर वन प्लस साइन एक्स है, इसीलिए हम ऊपर नीचे न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर पे वन माइनस साइन एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर वन माइनस साइन एक्स होता नीचे तो हम वन प्लस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते, तो हम कर रहे हैं वन माइनस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाइड, राइट। तो ये आपका one minus sine x whole square बनता है, मतलब one minus two sine x plus sine square x, and नीचे बनता है one minus sine square x that means cos square x. मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख रही हूँ। तो अभी यहाँ पर सेम पहले वाले पार्ट की तरह डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज यूज करते हैं। One by cos square x that means sec square x minus two sine x by cos square x, sine x by cos x आपका बनता है टेन एक्स, और एक वन बाई कॉस एक्स से होता है sec x plus sine square by cos square that means tan square x, ठीक है ना। तो इसका integration, तो पहले तो ये सेक स्क्वायर एक्स का integration पॉसिबल है, टेन एक्स सेक एक्स का भी integration पॉसिबल है, बट टेन स्क्वायर एक्स का integration हमें पता नहीं है और ये पॉसिबल भी नहीं है। तो आपको क्या करना है, टेन स्क्वायर एक्स को चेंज करना है सेक स्क्वायर एक्स में। तो टेन स्क्वायर एक्स मतलब आपका आता है sec square x minus one, so sec square x minus two tan x sec x. क्यों हम सेक स्क्वायर एक्स माइनस वन कर रहे हैं? क्योंकि पहले तो हमें sec square x minus tan square x equals to one पता है, इसी हिसाब से अगर आप टेन स्क्वायर एक्स पता चलता है तो sec square x minus one. अभी सेक स्क्वायर एक्स में क्यों कन्वर्ट कर रहे हैं? क्योंकि सेक स्क्वायर एक्स का integration हमें पता है, तो ये आपका मिल जाता है। तो आपको आपका मिलता है two sec square x and two tan x sec x, sorry ये सेक एक्स था, एंड, uh, माइनस वन। तो आपको जो तीन टर्म्स दिख रहे हैं, तीनों टर्म का इंडिविजुअली integration पॉसिबल है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये कांस्टेंट आपका बाहर आता है और सेक स्क्वायर एक्स का integration टेन एक्स होता है, minus two into sec x होता है, टेन एक्स सेक एक्स का माइनस वन का आता है एक्स प्लस सी। तो ये होता है आपका आंसर। समझ में आया? देखिए अभी देखिए उसके इसके बाद जो, जो क्वेश्चन है one minus cos x by one plus cos x, तो इसमें भी आप सेम तरीके से कर सकते हो, इस तरीके से। नहीं तो यहाँ पर और एक formula बनता है। formula क्या होता है, one minus cos x by one plus cos x, इसका डायरेक्ट formula आता है जो है tan square x by two, है ना, tan square x by two. अभी tan square x by two का आपका तो integration इजीली पता नहीं होता है, तो tan square x by two करने के लिए अभी हमने क्या सेक स्क्वायर में कन्वर्ट करता है, करना पड़ता है। तो sec square x by two minus one d x बनता है। तो अभी sec square x by two इसका integration आता है टेन एक्स बाई टू, अभी एक्स बाई टू के लिए आधा माइनस एक्स प्लस सी, इसका मतलब two tan x by two minus x plus c आपका ये आंसर बनेगा। अब इस तरीके भी से भी कर सकते हो, इस formula से डायरेक्ट कर सकते हो, जो आपको समझ में आए, I prefer कि आप इस formula से कर देना, ठीक है ना। अभी आते हैं नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस में, जहाँ पर ये जो दो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं ये बोर्ड्स एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है और इस टाइप के क्वेश्चंस तो आते ही हैं, important questions है। एक टाइप मैं समझाती हूँ आपको। Integration cos two x cos four x d x दिया हुआ है, तो इसमें आपको इंटीग्रेट करने के लिए पहले तो सब्सटीट्यूट कहीं पर भी नहीं हो रहा है, cos two x cos four x, sine फिर होता है एंगल सेम होता तो सोच सकते थे, बट यहाँ पर कॉस दो है, एंगल भी अलग अलग है। आपको लगेगा कि कॉस फोर एक्स को मैं कॉस टू एक्स की formula में ब्रेक कर दूँ, कोई फ़ायदा नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। आप इसको और ज़्यादा इजी कर सकते हो, जैसे कि हम पता है ना two cos C into cos D जो formula आपने सीखा था class11 में, वही formula हम यूज़ कर देंगे। तो two cos two x cos four x d x, इसका formula बनता है। टू मैंने लिया हुआ है क्योंकि formula बनाने के लिए। formula क्या आता है, हाँ आधा हम लिख देते हैं integration two cos C cos D, दो कॉस का टर्म आ रहा है तो कॉस ही आएगा कॉस का formula में और प्लस आना चाहिए, तो cos two x plus four x प्लस बनता है cos four x minus two x और ब्रैकेट क्लोज करते हैं डी एक्स, ऐसे कुछ बनेगा। इसका मतलब हाफ बाहर रहता है, cos six x plus cos two x d x. समझ में आया कि नहीं? देखिए formula यूज़ कर दिया मैंने, जैसे कि two cos C cos D, इसका formula आता है cos C plus D minus sorry plus cos C minus D, नहीं तो डी माइनस सी, क्योंकि कॉस का टर्म है, माइनस आने से कोई दिक्कत नहीं होगा। ये वाला formula हमने यूज़ कर दिया। तो ये मैंने यूज़ करने के बाद अभी आपको बताया है कि कॉस सिक्स है, कॉस का integration तो हमें पता है, साइन आना चाहिए और एंगल के लिए एक सिक्स डिवाइड होगा, ठीक है, प्लस साइन टू एक्स होगा डिवाइडेड बाई टू होगा प्लस सी, क्योंकि साइन एस का टर्म आया हुआ है, सी नहीं आया हुआ है तो माइनस नहीं होगा। ये हो गया आंसर, ठीक है ना। अब इस सेम तरीके से इसको formula में डाल के आप कर सकते हो, इसको घर पे ट्राई करना, ठीक है। Now come to the next question, ये आज के लास्ट क्वेश्चन हम कर रहे हैं। तो इसमें क्या है, इसमें अब पहले क्वेश्चन की, इस प्रीवियस क्वेश्चन की तरह रिलेटेड है। आपको sine x sine two x sine three x, वहाँ पर हमने दो दिया हुआ था, इसमें तीन दिया हुआ है। तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे करेंगे? और ये यहाँ पर भी सेकंड क्वेश्चन आपको दिख रहा है sine x sine two x cos three x d x, इसमें मैं एक कर देती हूँ, दूसरा वाला आप ट्राई करना घर पे कैसे करोगे, कुछ भी नहीं है। यहाँ पर सेम तरीके से इसमें हम formula करेंगे दो दो करके लेके, और फिर और एक तीसरे वाले को लेके और फिर से एक बार formula करेंगे। तो टू साइन एक्स, मैं यहाँ पर एक्स एंड थ्री एक्स को ले सकती हूँ, नहीं तो x sine x sine two x को ले सकती हूँ, कोई भी दो टर्म को आप ले ले, ले सकते हैं। तो आपका बनता है ये, ये आपका दो दोनों को लेने के बाद आपका बन जाता है, क्योंकि ये दो साइन आ रहा है और कॉस के formula में, सो कॉस के formula में क्या होगा, cos two x minus x minus cos two x plus x, cos का formula है two sine C sine D मतलब cos D minus C minus cos C plus D और C minus D plus C into sine three x d x, ठीक है। तो हाफ रहता है, ये आ जाता है आपका cos x minus cos three x into sine three x, ऐसे formula बनाना है। अभी इसमें, अभी इसको इसमें मल्टीप्लाई कीजिए, मल्टीप्लाई करने के बाद cos x sine three x minus cos three x sine three x d x, ठीक है। अभी इसमें इस वाले टर्म पार्ट को टू लेने के बाद इसका भी formula बनाना है, इसमें भी formula बनाना है। तो हम दोनों पे टू मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर वन बाई फोर कर देती हूँ, क्योंकि मैं फिर से टू लेने वाली हूँ, क्योंकि पहले वाले पार्ट में भी टू ले रहे हैं और दूसरे वाले पार्ट में भी हम टू ले रहे हैं, जैसे कि ऐसे, ठीक है ना।
तो दोनों का फॉर्मूला बनता है। क्या फॉर्मूला आता है? तो आपका वन बाई फोर्थ रह गया, ठीक है, two cos x sine three x minus two cos three x and sine three x d x, ठीक है। अभी इस वाले पार्ट का integration आता है, इसमें कॉस एंड साइन है, साइन जब बड़ा है तो यहाँ पर आपका साइन, साइन में प्लस होगा तो sine two x plus three x, sine x plus three x plus sine three x minus x, ठीक है, माइनस ये इन दोनों का बनता है minus sine six x, formula बन गया। मैं यहाँ पर और एक ब्रैकेट लगा देती हूँ, ठीक है। तो आपका one by fourth sine four x plus sine two x minus sine six x d x. अभी इंडिविजुअली ईच टर्म के आप इंटीग्रेट कर सकते हो। तो हम ये मल्टीप्लाइड पार्ट को अपने फॉर्मूला में डालते हुए हम ऐसे पार्ट में लेके आ गए। तो साइन फोर एक्स का बनता है कॉस फोर एक्स, क्योंकि सी आ रहा है तो माइनस होगा by four minus cos two x by two minus minus the plus cos six x by six plus c. अभी ये आपका आंसर बनता है। आप इसको अच्छे से लिखेंगे तो और भी देखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा कि cos six x by twenty four minus cos four x by sixteen minus cos two x by eight plus c, ये आपका आंसर बनता है। अभी ये सेकंड वाला क्वेश्चन आप ट्राई करना। Thank you friends.